खेड़ा खजूरिया गांव में जगोटी की ओर से आने वाला मेन रोड की पुलिया का काम यहां का ठेकेदार बड़ी लापरवाही के साथ कर रहा है। गांव के लोग बता रहे हैं कि इस काम को चलते चलते लगभग 20 रोज से अधिक हो गए हैं। अभी तो इस पुलिया को सिर्फ खुदाई ही की गई है। इस पुलिया को पूरी करने में ना जाने कितना समय लगेगा। एक तरफ देखें तो बारिश का समय बहुत ही नजदीक आ गया है। यदि बारिश थोड़ी तेज हुई तो जगोटी की ओर से आने वाले सारे वाहन का निकलना तो दूर की बात, पांव पैदल निकलना भी मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इस नाले में पहले भी पुलिया के ऊपर पानी निकलता था। अधिक पानी आने के कारण गांव की निचली बस्ती में पानी भी घुसेगा, जिससे ग्रामीण जनता परेशान होगी। आने जाने के लिए जो वर्तमान का रास्ता बनाया है वह भी हल जोत कर बोने की तैयारी करेंगे तो यहाँ की जनता का आना जाना बड़ा ही मुश्किल हो जाएगा। आखिर इसका जवाबदार कौन है? ठेकेदार अपनी मस्ती में मस्त होकर किसी भी बात पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। गांव वालों का कहना है कि ठेकेदार से बात करने पर वह बताता है कि हम पानी आने के पहले ही यह पुलिया चालू कर देंगे। खैर, अब देखना यह है कि इस पुलिया से जनता को सुविधा मिलती है या परेशानी, और जो परेशानी मिलेगा उसका जवाबदार आखिर कौन रहेगा। ठेकेदार की लापरवाही की वजह से ही इस मेन रोड से गांव की ओर इस क्षेत्र की जनता को परेशानी का सामना करना भी पड़ेगा।
परेशानी निकलने की आने जाने की सब परेशानी है।
पानी की कीचड़ की।
और वो जो साइड का जो रास्ता बनाया है वहाँ कीचड़ हो जाएगा।
अगर अभी
अभी वर्तमान में आने जाने के लिए किधर है रास्ता इसका?
साइड में
वो भी खाल में है
तो उधर।
वो भी खाल है।
मतलब। ये स्थिति मतलब कि अगर पानी थोड़ा सा भी अगर गिर जाए ना तो गाड़ी निकालनी मुश्किल हो जाती है।
इस खेत में से रास्ता दिया हुआ है। जब बारिश आ जाएगी तो इसमें से निकलने में दिक्कत। उधर खाल भी जाम पूरा कर रखा है, पानी पूरा फैलता हुआ पूरी बस्ती में घुसेगा। यदि ये टाइम पे नहीं बना तो मतलब सभी को, निचली बस्ती वालों को सभी को परेशानी है। और आम जन को भी पैदल निकलने में दिक्कत आएगी। गाड़ी घोड़े तो ठीक है, लेकिन पैदल में भी दिक्कत आएगी।